आज के निबंध का विषय है सच्चा धर्म। प्रस्तावना इस प्रकार से है कि राष्ट्रीय कवि मैथिली शरण गुप्त ने भारत भूमि की उदार और सहिष्णु छवि को अपनी पंक्तियों में उतारते हुए कहा कि भारत माता का मंदिर यह है, समता का संवाद यहाँ, सबका शिव कल्याण यहाँ है, पावे सभी प्रसाद यहाँ। भारत भूमि की महानता उसकी विशाल जनसंख्या अथवा भू क्षेत्र के कारण नहीं, अपितु उसकी भव्य और अनुकरणीय उदार परंपराओं के कारण रही है। आचार, विचार, चिंतन, भाषा और वेशभूषा की विविधताओं को राष्ट्रीयता के सूत्र में पिरोकर भारत ने मानवीय एकता का आदर्श उपस्थित किया है। धर्म के तत्व भारतीय मान्यता के अनुसार धैर्य, क्षमा, आत्मसंयम, चोरी ना करना, पवित्र भावना, इंद्रियों पर नियंत्रण, बुद्धिमत्ता, विद्या, सत्य और क्रोध न करना, ये धर्म के दस लक्षण बताए हैं। सभी धर्म इनको अपना आदर्श और अपना अंग मानते हैं। महाभारत में कहा गया है कि जो सब धर्मों को सम्मान नहीं देता वह धर्म नहीं अधर्म है। मनुष्य को मनुष्य का गला काटने की दुष्प्रेरणा, दूसरों का घर जलाने की और नारियों के अपमान की कुशिक्षा अधर्म है और ईश्वर का घोर अपमान है। धर्म और संप्रदाय। धर्म अत्यंत व्यापक विचार है। इसमें मानवता के श्रेष्ठ विचार और भाव निहित हैं। धर्म किसी एक व्यक्ति के उपदेश या शिक्षाओं को नहीं कहते। किसी एक ही महापुरुष, पैगंबर या अवतार के उपदेशों से संप्रदाय बनते हैं, धर्म नहीं। भारत में सांप्रदायिकता की समस्या। वैदिक धर्म या सनातन धर्म संसार का आदि धर्म है। यह किसी पुरुष विशेष के उपदेशों, शिक्षाओं या संदेशों पर आधारित नहीं है। इसकी अनेक शाखाएँ तथा उपशाखाएँ हैं। बौद्ध, जैन, सिख आदि संप्रदाय इसी से विकसित हुए हैं। विदेशी आक्रमणकारियों के साथ भारत में इस्लाम, ईसाई धर्मों का आगमन हुआ है। भारत में सांप्रदायिकता की समस्या भारत के मूल सनातन धर्म तथा अन्य संप्रदायों के वैचारिक अंतर से संबंधित है। सांप्रदायिक कटुता के कारण अपने ही संप्रदाय को अच्छा मानना, दूसरों को बलपूर्वक अपना धर्म अपनाने को बाध्य करना आदि सांप्रदायिकता के मूल कारण हैं। भारत में यह समस्या मूलतः हिंदू और इस्लाम धर्म के बीच में है।
सांप्रदायिक देश देश के जहर को इस देश ने शताब्दियों से झेला है। उन्नीस में देश के विभाजन के समय खून की जो होली खेली गई थी, वह आज भी कोढ़ के रूप में चाहे जब फूट निकलती है, इसका परिणाम होता है हत्या, आगजनी, लूट, बलात्कार और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में देश की बदनामी। करोड़ों रुपए की संपत्ति का विनाश होता है, द्वेष की खाइयाँ और गहरी हो जाती है। इस सांप्रदायिक दुराग्रह ने ही तो सुकरात को जहर परोसा, ईसा को सूली चढ़ाया और गांधी के जिगर में गोली उतारी है। संतों, फकीरों और साहित्यकारों के उपदेश। भारत के संतों, फकीरों तथा साहित्यकारों ने सदा सांप्रदायिक एकता का संदेश तथा उपदेश दिया है। सबसे पहले संत कबीर हैं, जिन्होंने हिंदुओं तथा मुसलमानों को धर्म का मर्म न समझने के लिए फटकारा है। हिंदू कहे मोहि राम प्यारा, तुर्क कहे रहीमाना, आपस में दो लरे लरे मुए मर्म न काहू जाना। इसी प्रकार सांप्रदायिक एकता का उपदेश देने वाले संतों की एक लंबी श्रृंखला है। इस एकता के सर्वश्रेष्ठ पक्षधर महात्मा गांधी को कौन नहीं जानता। इकबाल ने कहा है कि मजहब कभी आपस में बैर करना नहीं सिखाता, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, Hindi है हम वतन है हिंदोस्तां हमारा। अकबर इलाहाबादी तो दशहरा और मुहर्रम के साथ साथ मनाने की कामना किया करते हैं। मुहर्रम और दशहरा साथ होगा, निबह उसका हमारे हाथ होगा, खुदा की ही तरफ से है यह संजोग इत्यादि। Thank you for watching.